ipl में अपने खराब प्रदर्शन के बाद dinesh karthik फाइनली हमें दिखने वाले वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में। मैं बता दूं आपको, लेकिन वो प्लेइंग 11 में नहीं खेलेंगे, वो दिखेंगे हमें Commentary करते हुए। दरअसल आखिरी मैच जो था आरसीबी और गुजरात टाइटंस का, जिसमें आरसीबी के हल्के फुल्के चांसेस थे कि भाई कहीं ना कहीं जो है आरसीबी प्लेऑफ्स में आ सकती थी, लेकिन वो मैच आरसीबी हार चुकी थी। और हार के बाद संजय बांगर जो आरसीबी के हेड कोच है, उन्होंने ये बयान दिया था कि भाई dinesh karthik जो है वो फॉर्म में नहीं चल रहे हैं। निराशाजनक परफॉर्मेंस इस साल भी रही है उनकी, पिछले साल भी कुछ ऐसी परफॉर्मेंस थी और उनके कैलिबर पर क्वेश्चन उठा दिया गया था, उनके फॉर्म पे क्वेश्चन उठा दिया गया था कि अगले साल जो है भाई वो आरसीबी में हमें दिखेंगे खेलते हुए या नहीं। तो उसके बाद लग भी रहा था कि यार dinesh karthik जो है शायद अब हमें कम दिखेंगे या उनको कहीं मौका नहीं मिलेगा कुछ करने का, cricket खेलने का तो बहुत दूर की बात है, Commentary में भी सवाल उठ रहे थे कि वो शायद नहीं करेंगे Commentary. लेकिन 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 भाई वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जैसा इवेंट आप ऑर्गेनाइज कर रहे हो, आप उसमें शामिल हो, आप उसके हिस्सेदार हो, इससे बड़ी बात क्या होगी dinesh karthik के लिए। क्योंकि कहीं ना कहीं आप देखो तो dinesh karthik के लिए ये बहुत ही मोटिवेशनल बात है। बीच में वो काफी डीमोटिवेट हो चुके थे और वो आप जानते हैं, वो अभी मैंने बताया वो परफॉर्मेंस की वजह से, लेकिन अब जो है वो फाइनली हमें Commentary करते हुए दिखेंगे। इंग्लैंड में वो पहले भी Commentary कर चुके हैं, तो कहीं ना कहीं उनको Commentary का वो अच्छा खासा अनुभव है। इस वजह से आप देखें कि अब भी जो है dinesh karthik को मौका मिला है Commentary करने का। और बात कर लूं wtc की, तो 7 से 11 जून है, 12 जून जो है वो रिजर्व डे रखा जाएगा, देखना पड़ेगा कि उस दिन मैच होंगे या नहीं। और वहीं पर जो है हमारे दिग्गज खिलाड़ी पहुंच चुके हैं भाई, नेट सेशन अपने शुरू कर दिए, तो यहां पर उनकी तैयारी रहेगी और कोशिश रहेगी कि इस बार डोमिनेंटली जीते ऑस्ट्रेलिया के साथ टेस्ट चैंपियनशिप और ये खिताब भी अपने नाम करे। कमेंट करके बताएं आप dinesh karthik के बारे में क्या सोचते हैं। साथ साथ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।